अंधेरी रात में खुले आसमान को देखना कितना खूबसूरत होता है, है ना? ये जगमगाते सितारे को देखना किसको नहीं अच्छा लगता। ब्रह्मांड की ये वो खूबसूरती है जिसे देखते ही आपका मन शांत हो जाता है। लेकिन कभी ये सोचा है कि क्या होगा अगर इनमें से कोई तारा टूटकर हमारी धरती पर गिरा तो? अब आप सोचोगे कि इसमें कौन सी नई बात है, हमने तो पहले भी कई बार टूटे हुए तारे को देखा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपने जो देखा है वो झूठ है, वो कोई star नहीं था। जी हाँ, आपने जिसे टूटते तारे के रूप में गिरते हुए देखा वो कोई तारा नहीं, कुछ और ही था। क्योंकि ये चमकते हुए stars जो अभी आप आसमान में देख रहे हो, उनका टूटकर धरती पर गिरना पॉसिबल ही नहीं है। क्या हुआ, कंफ्यूज हो गए? Don't worry, मैं समझाऊंगा। बट हाँ, वीडियो समझ में आ जाए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। दरअसल आप ये जो सितारों को खुले आसमान में देख रहे हो वो हमसे उतना दूर है कि अगर वे अभी के अभी हमारी धरती की ओर गिरना शुरू कर देंगे तो भी उनको हमारी पृथ्वी तक पहुंचने में हजारों सालों का टाइम लगेगा। और उनमें से कुछ stars तो इतने दूर है कि लाखों सालों के सफर के बाद भी वो हम तक नहीं पहुंच पाएंगे। अब आप ये सोचोगे कि हमने जो गिरता हुआ तारा देखा होगा वो हजारों साल पहले का होगा, बट नहीं, ये भी गलत है। क्योंकि ये stars इतने बड़े और गर्म है कि अगर वे stars हमारी पृथ्वी तो क्या हमारे सौरमंडल के आसपास भी आ गए ना तो भी हम जल के राख हो जाएंगे। पृथ्वी तक पहुंचना तो दूर की बात है, वे पृथ्वी के नज़दीक भी पहुंच गए ना तो भी कुछ ही सेकंड्स में हमारी धरती जलकर राख हो जाएगी। वे हमारे सूरज से भी लाखों गुना ज़्यादा बड़े और पावरफुल है। क्योंकि इतने दूर होने के बाद भी अगर हम इनको आंखों से देख पाते हैं तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये stars कितने विशाल और तेजस्वी हो गए। एक और मजे की बात बताऊं, मान लो कि इनमें से कोई star जो कि एवरेज साइज का है वो हमारे सौरमंडल तक पहुंच गया और उसकी गर्मी से भी हमारी धरती बची रही। हालांकि ये पॉसिबल नहीं है, बट मान लो अगर ऐसा हुआ तो भी ये star अर्थ पर नहीं बल्कि हमारी अर्थ इन star पर जाके गिरेगी। <laughs> है ना मजेदार बात? वेल, ऐसा इसलिए होगा क्योंकि उस तारे का गुरुत्वाकर्षण बल इतना ज्यादा होगा कि वे हमारे सौरमंडल के सारे ग्रहों को अपनी ओर खींच लेगा और हम तेजी से उस तारे पर जाके गिरेंगे। हालांकि आने वाले लाखों सालों तक ना ही ऐसा होना पॉसिबल है और ना ही ऐसी कंडीशन में हमारी अर्थ का जिंदा रहना पॉसिबल है। तो यहाँ अब सवाल ये है कि आपने जो गिरते हुए तारे को देखा था वो क्या था? वेल, वो कोई तारा नहीं बल्कि छोटे छोटे उल्का पिंड होते हैं जो हमारी धरती के आसपास घूमते रहते हैं। कभी कभी वे हमारी अर्थ के इतने नजदीक आ जाते हैं कि वो अर्थ की गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से तेजी से अर्थ पर गिरने लगते हैं।
और वातावरण में हवा के दबाव की वजह से उनमें आग लग जाती है और फिर वो कुछ ऐसे दिखाई देते हैं मानो कि कोई तारा टूटकर गिर रहा हो। इस गिरते हुए उल्कापिंड की स्पीड तकरीबन 20,000 किलोमीटर पर घंटे की होती है। इसे मेटियोर कहा जाता है। वातावरण के घर्षण की वजह से कभी कभी वो उल्कापिंड हवा में ही जलकर खत्म हो जाते हैं और कभी थोड़ा बहुत टुकड़ा बच जाए तो वो धरती पर गिर जाता है। कुछ ऐसे भी उल्कापिंड हमारी धरती पर गिरे हैं जिसकी वजह से कुछ किलोमीटर जितने बड़े खड्डे बन गए हैं। ऐसे ही एक बड़े से एस्ट्रॉयड ने डायनासोर को हमारी धरती से खत्म कर दिया था। उस एस्ट्रॉयड की साइज इतनी बड़ी थी कि धरती पर टकराते ही पूरी धरती पर प्रलय आ गया था, जिसकी वजह से डायनासोर जैसे महाकाय शरीर वाले जीवों का पूरी तरह से खात्मा हो गया। मेरे ख्याल से अब आपको ये पता चल गया है कि हम जिसे टूटा हुआ तारा समझते हैं वो कोई तारा नहीं होता, और ये गिरते हुए उल्कापिंड जितने खूबसूरत होते हैं उतने ही खतरनाक भी होते हैं यदि ये जलता हुआ पत्थर आपके पास गिरा तो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल KISHAN NPinfo को, और छत पे जाके तारे देखो और क्या।